हेलो फ्रेंड्स, आज हम पढ़ेंगे दोस्तों Caged Bird, जिसे लिखा था Maya Angelou ने। Maya Angelou का आप जितना भी पोएम्स देख लें उसमें उन्होंने अमेरिकन्स पे हो रहे अत्याचारों के बारे में बताया है, ब्लैक अमेरिकन्स पे जो कि वाइट अमेरिकन्स करते हैं, उसको जो टॉर्चर है, वो जो गुलामी वो सह रहे हैं अभी भी, वो चीज़ें वो अपनी पोएम में हमेशा बताती है। जैसे कि आप एक स्टील अराइज देख सकते हैं, वो पोएम हमने बनाई है, उसमें भी उन्होंने वही सब चीज़ें बताई हैं कि किस तरह वाइट अमेरिकन्स ब्लैक अमेरिकन्स पे फोर्स करते हैं और उन्हें छोटा महसूस कराते हैं। तो वो जो Caged Bird इस उन्होंने बताया है, वो Caged Bird का मतलब है कि कैदी की तरह, उसी तरह जो ब्लैक अमेरिकन्स है वहाँ पे फील करते हैं, क्योंकि वाइट अमेरिकन्स उन्हें वैसा फील करवाते हैं। और इसीलिए उन्होंने क्या शुरुआत में इसका जो टाइटल है वो ये रखा था, I know why the caged bird sing. मैं जानती हूँ कि वो जो Caged Bird यानी वो जो पिंजड़े में पक्षी है, वो जो ब्लैक अमेरिकन्स को डिनोट कर रहे हैं, वो क्यों गाते हैं, यानी वो क्यों चिल्लाते हैं। उन्होंने इस पोएम को सेकर कलेक्शन में पब्लिश कराया था, जिसका पूरा नाम था सेकर why don't you sing, जो कि 1983 में आई थी। और आज जिस पोएम को हम Caged Bird को पढ़ने जा रहे हैं वो फ्री राइम्स में, यानी इसका कोई राइमिंग स्कीम नहीं है, ना ही इसका कोई वर्स है, ये फ्री वर्स में है। इसका बस एक थीम है जो कि फ्रीडम वर्सेस कैपे कैपेटिविटी है। अब आप सोच रहे होंगे कैपिटिविटी मतलब क्या होता है, तो कैदी होता है। आज़ादी और कैदी दो चीज़ें हैं और ये डिनोट करते हैं जैसा कि फ्रीडम जीते हैं वाइट अमेरिकन्स अमेरिका में और कैप्टिविटी जीते हैं ब्लैक अमेरिकन्स, यानी कैदियों की तरह उन्हें महसूस होता है अपने ही कंट्री में। तो आइए दोस्तों हम पोएट के बारे में जानते हैं। Maya Angelou, जिनका जन्म हुआ था 4 अप्रैल 1928 में और इनकी डेथ अभी हाल ही में 28 मई 2014 में हुई। यह एक अमेरिकन पोएट रही और मेमोरिस्ट सिविल राइट एक्टिविस्ट रही ब्लैक अमेरिकन्स को लेकर। और इन्होंने अपने जीवन काल में 3 ग्रैमी अवार्ड्स पाए, जो कि उन्हें स्पोकन वर्ड एल्बम में मिले थे उनके। इनकी फेमस वर्क को ले लिया जाए तो वो थी I know why the caged bird sing, जो कि आज हम पढ़ेंगे, और on the porch of the morning. तो आइए दोस्तों लाइन बाय लाइन पोएम को पढ़ते हैं और उसके मीनिंग जानने की कोशिश करते हैं। A free bird leaps on the back of the wind and float down stream till the current end and dip his wing in the orange sun ray and dares to claim the sky.
यहाँ पे पोएट कहती है अ फ्री बर्ड यानी आज़ाद पक्षी leaps leaps on the back of the wind यानी वो हवा के विपरीत दिशा में खुलकर उड़ता है। And floats down stream till the current end और तब तक वो फ्लोट मतलब कि आपने ईगल को देखा है जो ऊपर में ऐसे घूमता रहता है, जैसा कि आप पिक्चर में आप देख रहे हैं ईगल, तो वो जब उड़ता है तो ऐसे गोल गोल घूमता है, तो वो डाउन स्ट्रीम आता रहता आता रहता है और तब तक डाउन स्ट्रीम आता है शांत फ्लोटिंग की तरह, जैसे वो तैर रहा हो अपने पंखों को शांत करके, तब तक वो फ्लोट करता है जब तक वो डाउन स्ट्रीम एकदम नीचे न आ जाए, उसके बाद वो अपने पंख फड़फड़ाता है और फिर ऊपर जाता है। उसी तरह एक आज़ाद पक्षी उड़ता है। And dip his wing in the orange sun rays, और अपनी जो पंख है उसको डिप करता है, यानी कि डुबाता है किसमें, ऑरेंज सन रेज, जो सन रेज पड़ते हैं वो उसके पंखों में पड़ते हैं और मानो ऐसा लगता है कि वो उन्हें उसमें डुबा रहा है। And dares to claim the sky, और फिर वो अब आसमान की एक और ऊंची उड़ान भरता है। तो यहाँ पे पोएट ये कहना चाह रहे हैं कि जो फ्री बर्ड होता है वो किस तरह उड़ता है वो बता रहे हैं। तो यहाँ पे फ्री बर्ड से मतलब है वाइट अमेरिकन्स किस तरह अपनी सिटीजनशिप को एंजॉय करते हैं और अमेरिका में फ्रीली रहते हैं, कोई रोक टोक उन्हें नहीं होता है। उसी चीज़ को सिंबलाइज करके वो यह कह रही हैं कि किसी एक फ्री बर्ड के रूप में मान लीजिए वाइट अमेरिकन्स को, और वो अमेरिका में फ्री घूमते हैं, जब मन करता है फ्लोट करते हैं, जब मन करता है अपने विंग्स फैलाते हैं और उड़ते हैं। अब आइए आगे पढ़ते हैं पोएट क्या लिखती हैं। But a bird that stalks down his narrow edge can seldom see through his bars of rage. His wings are clipped and his feet are tired, so he opened his throat to sing. But a bird that stalks down his narrow edge, पर जब एक चिड़िया जो कि एक पिंजड़े में रहता है वो चुपचाप रहता है और गुस्से में रहता है पिंजड़े में बंद। Can seldom see through his bars of range. यहाँ पे सेल्डम का मतलब है कभी-कभी, और कभी-कभी वो जो Caged Bird है उसकी जो आँखें हैं वो एक रेंज तक ही देख पाती है। जब जैसे वो पिंजड़े में बंद है तो उसकी जितनी दूर आँखें जाएंगी वो देखेगा और फिर उसी पिंजड़े में घूमता रहेगा। His wings are clipped and his feet are tired, so he open his throat to sing. उसके जो पंख हैं उसे क्लिप्ड कर दिया गया यानी काट दिया गया है और उसके जो पैर हैं अब थक गए हैं, इसलिए वो अपना थ्रोट यानी कि अपना गला खोलता है, अपने कंठ खोलता है और ज़ोर से चिल्लाकर बताता है कि उसके साथ क्या हो रहा है उस पिंजड़े में। तो यहाँ पे पोएट ये कहना चाह रहे हैं कि जिस तरह आपने आज़ाद बर्ड्स यानी वाइट अमेरिकन्स को देखा, उसी तरह ब्लैक ब्लैक अमेरिकन्स को देखें और जानें कि किस तरह उन पर एक Caged Bird की तरह टॉर्चर होता है। वो पिंजड़े में जैसे एक पक्षी बंद होता है और वो कुछ ही दूर देख पाता है जितना दूर पिंजड़ा होता है और उसकी आँखें जा पाती हैं। उसके पंख कुतर दिए जाते हैं, पर उसका गला वो चीख कर कुछ गा कर बताता है। उसके बाद आगे पोएट लिखते हैं, the caged bird sing with a fearful trill of things unknown but longed for still, and his tone is heard on the distant hill, for the caged bird sing of freedom. The caged bird sing यानी वो पिंजड़े में पक्षी गा रहा है जिससे उसे डर भी लग रहा है मालिक का, और वो थ्रिल में भी है और वो उस अननोन चीज़ के बारे में जानता भी नहीं, आज़ादी के बारे में, पर वो अभी भी लंबा साँसें भर कर अभी भी गा रहा है। And his tone is heard, उसका जो आवाज़ है, जो वो चिल्ला रहा है, दर्द भरी चीखें, वो एक दूर पहाड़ी तक भी सुनाई देती है। क्यों सुनाई देती है? क्योंकि वो Caged Bird सिंग कर रहा है अपनी आज़ादी के लिए, वो गा रहा है अपनी फ्रीडम के लिए, इसलिए वो इतना कस के चिल्लाता है और गाता है कि दूर पहाड़ी तक उसकी आवाज़ जा रही है। इसके बाद पोएट लिखते हैं, the free bird think of another breeze and the trade winds soft through the singing tree and the fat worms waiting on a dawn lawn and he name the sky his own. The free bird think another breeze, यानी कि और दूसरी तरफ जो आज़ाद पक्षी होती है वो यह सोचती है कि फिर से एक सुनहरी हवा चलेगी और फिर मैं उसे इंजॉय करूँगी। And the trade wind soft through the singing tree, और वो जो ट्रेड विंड चलती है जो एक स्पेसिफिक डायरेक्शन में चलती है, वो ट्रेड हवाएँ, वो हवाएँ ऐसी बहती हैं मानो the singing tree, यानी वो जो ट्री है वो उसके पत्ते लहरा रहे हों। And the fat worm waiting on the dawn lawn, और एक फैट वॉर्म यानी एक कीड़ा, मोटा कीड़ा उसका इंतज़ार कर रहा होगा लॉन में, यानी घास के मैदान में। जैसा कि आप पिक्चर में देख रहे हैं, एक पक्षी घास के मैदान में जाकर एक मोटा कीड़ा खा रहा है, उसी तरह वो कीड़ा भी उनका इंतज़ार कर रहा होगा उस पक्षी का, और वह उसे खाएगा। And then he name the sky his own, और फिर वो ऐसी उड़ान भरेगा और यह सोच कर उड़ान भरेगा कि अब मैं अपने आकाश में अपना नाम रखूँगा और यह आकाश में उड़कर अपना नाम बनाऊँगा। तो यहाँ पे पोएट आज़ाद पक्षी का लाइफ इतना आसान बता रहे हैं कि वो हवा भी महसूस करता है, पेड़ों को भी देखता है, और तो और वो लॉन में उतर कर यानी गार्डन घास में उतर कर के एक मोटा कीड़ा खाता है और फिर चुपचाप उड़ने लगता है। वो कितना आज़ाद है और कितना फ्री है और कितना अपने लाइफ को एंजॉय करता है, इस स्टैंजा में पोएट दिखाते हैं। उसके बाद वो लिखते हैं, But a caged bird stand on the grave of dreams, his shadow shouts on a nightmare screaming, his wings are clipped and his feet are tired, so he open his throat to sing. But a caged bird, और दूसरी तरफ वो Caged Bird जो कि पिंजड़े में पक्षी है, वो स्टैंड है, वो खड़ा है कहाँ पे, ग्रेव ऑफ ड्रीम्स, यानी अपने ही सपनों के कब्र पे वो खड़ा है, आज़ादी के सपनों के कब्र पे। His shadow shouts on a nightmare scream, और उसकी जो परछाई है वो उस नाइटमेयर यानी बुरे सपना जो उसको आता है उसकी वो परछाई बन गया है और उसे डरा रहा है। His wing are clipped and his feet are tied, और फिर से वो वही लाइन दोहराती है कि उसके जो पंख है उसे कुतर दिए गए हैं और उसके पैर अब थक चुके हैं दौड़ दौड़ कर उसी पिंजड़े में, इसलिए वो अपनी कंठ को खोलता है और ज़ोर से चिल्ला कर गाता है। तो इस स्टैंजा में पोएट फिर से एक बंद चिड़िया की दर्द भरी चीज़ें बता रहे हैं कि किस तरह उस पर क्या-क्या बीतती है और कैसे उसकी अब जो आज़ादी के सपने वो अब ख़त्म हो गए हैं और उसने अपने हालात से समझौता कर लिया है, पर फिर भी वो एक उम्मीद में चिल्लाता है और कोशिश करता है कि काश वो इस पिंजड़े से आज़ाद हो सके। इसके बाद लास्ट की लाइनों में पोएट लिखते हैं, The caged bird sing with a fearful thrill of things unknown but longing for still, and his tone is heard on the distant hill, for the caged bird sing of freedom. The caged bird sings, और फिर से पोएट कहती है कि वो जो पिंजड़े वाला पक्षी है वो फिर से गाना चाहता है, पर उसे अभी भी डर लग रहा है, फियरफुल थ्रिल लग रहा है, क्योंकि वो अननोन थिंग्स को मांग रहा है, यानी उसके लिए आज़ादी अननोन हो गई है, एक अनजानी चीज़ हो गई है। And his tone is heard, और उसकी आवाज़ें सुनी जा सकती हैं, कहाँ तक, एक डिस्टेंस हिल, पहाड़ों तक सुनी जा सकती है जो कि बहुत दूर है, वहाँ तक उसकी आवाज़ सुनी जा सकती है। बेसिकली उसकी चीखें सुनी जा सकती है। For the caged bird sing of freedom, और वो चीखें क्या है कि वो जो पिंजड़े वाला पक्षी है वो अपनी आज़ादी के लिए चीख रहा है, गा रहा है, और उस इतना कस के चीख गा रहा है कि एक दूर पहाड़ तक उसकी आवाज़ें जाती हैं। और यहाँ पे दोस्तों इस पोएम को एंड होता है, पर इस पोएम में हमें एक बहुत अच्छा मीनिंग जानने को मिला और हमें पता चला कि एक पिंजड़े की पक्षी क्या चाहती है और कैसे वो आज़ाद होना चाहती है। और उस पिंजड़े की पक्षी का कंपेयर वो ब्लैक अमेरिकन से कर रहे थे कि अभी भी अमेरिका में ब्लैक अमेरिकन्स को फ्रीडम नहीं मिला है, वो वाइट पीपल के नीचे दब कर रहते हैं और उनका टॉर्चर सहते हैं। और इस वजह से वो आगे सोच ही नहीं पा रहे हैं, उनका सोच एक सीमित हो गया ब्लैक अमेरिकन्स का। वो बस इतना चाहते हैं कि उन्हें आज़ादी दे दिया जाए। अब वो आज़ादी भूल भी गए, इतना टाइम हो गया है, तो प्लीज़ उन्हें आज़ादी दे दिया जाए, ऐसा यह पोएट। आपने मुझे पूरा सुना, इसके लिए धन्यवाद। अगर आपको मेरी यह पोएम टेलिंग अच्छी लगी हो तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें और कमेंट सेक्शन में बताएँ कि आगे मैं किस कहानी पे बताऊँ। तब तक के लिए जय हिंद।